मैं नम इस विरन सिंग वेलकम तो इलर्णन प्लेटफॉर्म सो कई सारे लोग बोल रहे थे कि सर एक्जामिनेशन डेट कब आएगा कई सारे लोगों में वीडियो भी बना दी होंगे अब तक अपडेट के बारे में नोटिफिकेसिंस के बारे में मैं थोड़ा लेट हो गया आपको इनफॉर्म करने में और फिर भी दे रहा है दुरूस्ता है यह जो इनफॉर्मिशन है 17 जैनुरी को आपको जो है यह इनफॉर्मिशन मिल जाएगी यह पीड़ वहां से नोटिफिकेसिंस डाउलोड कर सकते है जिसमें इन्होंने बताया है सेड्यूल क्या होगा सेफ्टवाइस या किस तरीके से यह 29 जैनुरी को जो आप देख पा रहे होंगे वह आपका आर्थ ओसियन और एट्मोस्फेरिक और प्लैनेटरी साइंस का इग्जामिनेशन है 15 फेबरी को जो है वह फिजिकल साइंस का इग्जामिनेशन है 16 फेबरी इस बार भी लाइफ साइंस जो है दो सिफ्ट में एक्साम होने वाला है डियू तो हवी डूट अफ़ है इस बार फिर से जो है वह कहते है मार्क्स नॉर्मालाइज होंगे मतलब दोनों को कंबाइन करके लिए स्कूर निकाला जाएगा अगर कोई भी पेपर ताफ है कोई पेपर किसी भी सिफ्ट का पेपर टाफ और एजी होगा तो दोनों को कंबाइन करके कंबाइन कट आफ या कंबाइन जो है एंटी इस पूर आपको प्रोवाइड किया जाएगा सो जिस भी पेपर में आप हो इसके लिए वरी करनी की ज़रूद नहीं है जस्ट गिब यूर सब्सक्राइब अपने वेब साइट पे आप जाकर विजिट करके देख सकते हैं तो 17 जनवरी और 17 फरवरी सीधा-सीधा एक महीना आपके हाथ में बसता है आपके पास मौका है कि आप अपने समय को सही से उप्योग करें और प्रपरेशन को और भी अच्छे से बूस्ट करें और भी अच्छे से उस पर एफट करें सो दाट कि जो अपकमिंग एक्जाम 17 का फेब्रारी को है लाइप साइंस ग्रूपों और प्रूप्थों का वो एक्जाम आप क्राइब करता है सो अल दे वेरी बेस्ट तो अल उफ यू फॉर एक्जामिनेशन कह सकते हैं कि काफी दिनों बाद आपको एक अच्छी न्यूज मिली है तो इस अच्छी न्यूज का सही तरीके से इस्तमाग करें मोटिवेशन ले और डेफनेटली आगे बढ़ जाएं सो अल दे बेस्ट विल्ट वाट से नेक्स वीडियो में तिल देर बाद टे क्या